तो हेलो फ्रेंड, स्वागत है मेरे एक और नई वीडियो में। आशा करते हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, जहाँ भी होंगे व्यस्त होंगे। तो आज है हरियाली तीज और आज है 19 अगस्त। तो सारा काम कर लिया घर का, बच्चे लोग भी जा चुके हैं और अब मैं नहा लेती हूँ, नहाने के बाद मिलती हूँ। और आज बारिश भी हो चुकी है हरियाली तीज पे, अब फिलहाल बंद हो गई है, फिर से आएगी तो आप सबको भी दिखाऊंगी। बारिश हो रही है आज फिर से, तो मैं नहा लेती हूँ, मिलती हूँ नहाने के बाद। तो दोस्तों हमारे घर आ गई है मेरी फ्रेंड हैप्पी तीज करने, और वो पी रही है चाय।
हेलो गाइस, आप लोगों को मेरी तरफ से हैप्पी तीज।
और भाई तू भी हैप्पी तीज बोल दे बेटा।
<laughs> लाफिंग बुद्धा, वो तो लाफिंग बुद्धा खा रहा है।
अयांश ये क्या खा रहा भाई? ओ क्या खा रहा है? ये नहीं खाया जा रहा ना।
वो
हैप्पी तीज बोल दे।
चीकू बोलो, लड्डू बोलो। हाँ कैसे बोले?
तो मैं ऐसे खा लूंगा।
<laughs> हैप्पी तीज बोल दो सबको। हाँ बस ऐसी बोल दिया आपने।
बोल तो रहा हाँ, समझ में नहीं आया। पे मैं हलवा बना रही हूँ। ये बेसन है, इतना ही मैंने बेसन ले लिया है, इससे थोड़ी कम मैंने सूजी ली है। तो इन दोनों का बना रही हूँ आज मैं हलवा। और यहाँ पे हमारा घी गर्म हो चुका है, देसी घी। तो चलो बना लेते हैं हलवा। चुनमुन कई दिन से पीछे पड़ी हुई थी, तब से मायका आया। उस दिन तो किसी ने खाने से सबने मना कर दिया था, बनाया नहीं। फिर मैंने तो चलो तीज वाले दिन बना लेते हैं, तो आज बना लेती हूँ मैं हलवा सबके लिए। मीठा तो कुछ बनाने था, मगर चलो हलवा ही बनाया जाए, तो बना लेते हैं हलवा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं सूजी को भून रही हूँ, थोड़ी देर में डालने वाली हूँ बेसन को, क्योंकि एक साथ दोनों को भूनेंगे तो बेसन तो जल्दी भुन जाता है, तो बेसन फिर जल जाएगा, इसलिए 5-10 मिनट बाद मैं बेसन डालूंगी। अभी मैंने इसमें सूजी डाल दिया है। और मैंने इस वाली कटोरी से सूजी भी लिया था, बेसन भी लिया था, इसी से पानी लूँगी और इसी से लूँगी चीनी। और सूजी हमारी थोड़ी ब्राउन सी हो गई है, तो बेसन डाल देते हैं इसमें। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बेसन को डाल देती हूँ। तो दोस्तों हमारी सूजी थोड़ी थोड़ी भुनने लगी है। सूजन बेसी बेसन, सॉरी बेसी कह रही हूँ। और हमारी दीपा भी उठ चुकी हैं, उसकी गुड मॉर्निंग हो गई है। चुनमुन उठ चुकी हैं, गुड मॉर्निंग हो गई है। यो है ये रही चुनमुन, गुड मॉर्निंग बोलो।
Good morning.
Deepa भी ये बैठी, गुड मॉर्निंग करो। और सब हलवा का इंतजार कर रहे हैं। तो दोस्तों हमारा सूजी और बेसन भुन चुका है और अब इसको हम गैस को थोड़ी देर के लिए बंद कर देंगे। फिर इसमें पानी डालेंगे, चीनी डालेंगे और हमारा हलवा बनके रेडी हो गया, यम्मी वाला हलवा।
तो दोस्तों हमारा हलवा बनके रेडी हो गया है। देखो कितना यम्मी यम्मी बनाया है ना। और कमेंट में ज़रूर बताना आपको हमारा हलवा कैसा लगा। बहुत ही स्वादिष्ट बनने वाला है हमारा हलवा, क्योंकि मैं हमेशा ऐसे ही बनाती हूँ। तो दोस्तों रात के 8 बजने वाले हैं और खाने की तैयारी मैंने पहले से कर दी थी। आलू उबाल के पिट्ठी बना ली है और आटा भी लगा के रख दिया है। अब सब लोग आ चुके हैं खाना खाने के लिए, तो बनाते हैं गर्मा गर्म कचौड़ियाँ। तो चलते हैं अपने किचन में। तो आ गए हैं किचन में। ये अपनी पिट्ठी, ये अपना आटा गूंद के रख दिया। यहाँ पे तेल गरम हो रहा है, बनाते हैं कचौड़ियाँ। तो आप लोग करिए टाइम लैप में एंजॉय। तो दोस्तों हमारा खाना पीना सब हो गया है, कचौड़ियाँ बन चुकी हैं, सब खा चुके हैं। तो इस वीडियो को मैं यहीं एंड करती हूँ। मिलती हूँ किसी अगले प्यारे से ब्लॉग में। तो तब तक के लिए बाय बाय। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।